एक बार लोहे की दुकान में अपने पिता के साथ काम कर रहे, एक बालक ने अचानक ही अपने पिता से पूछा, पिता जी इस दुनिया में मनुष्य की क्या कीमत होती है? पिता जी एक छोटे से बच्चे से ऐसा गंभीर सवाल सुन कर हैरान रह गए. फिर वे बोले बेटे एक मनुष्य की कीमत आकना बहुत मुश्किल है, वो तो अनमोल है, बालक ने पूछा क्या सभी उतने ही कीमती और महत्वपूर्ण है? पिता जी ने कहा हा बेटे, बालक के कुछ पल्ले पड़ा नहीं, उसने फिर सवाल किया, तो फिर इस दुनिया में कोई गरीब तो कोई अमीर क्यो है? किसी की कम इजज़त तो किसी की ज्यादा क्यो होती है? सवाल सुनकर पिता जी कुछ देर तक शांत रहे और फिर बालक से स्टोर रूम में पड़ा एक लोहे का रौड लाने को कहा रौड लाते ही पिता जी ने पूछा इसकी क्या कीमत होगी? बालक ने कहा लगभग 300 रूपए पिताजी बोले अगर मैं इसके बहुत से चोटे-चोटे कील बना दू तो इसकी कीमत क्या हो जाएगी? बालक कुछ देर सोच कर बोला तब तो ये और महंगा बिकेगा लगभग 1000 रूपए का पिताजी बोले अगर मैं इस लोहे से घड़ी के बहुत सारे स्प्रिंग बना दू तो बालक कुछ देर सोचता रहा और फिर एकदम से उत्साहित होकर बोला तब तो इसकी कीमत बहुत ज्यादा हो जाएगी पिताजी उसे समझाते हुए बोले ठीक इसी तरह मनुष्य की कीमत इसमें नहीं है कि अभी वो क्या है बलकी इसमें है कि वो अपने आपको क्या बना सकता है बालक अपने पिता की बात समझ शुका था